और आज facebook भाजपा का हथियार बन चुका है नफरत फैलाने के लिए। और ये भाजपा का जो कीचड़ है उसने facebook के माध्यम से फैलाने का काम किया है कि आप social media के माध्यम से मीडिया के ऊपर तो आपका प्रहार जारी है, आज आप जहर फैला दोगे, फिर आप आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे के बाद एक्शन लोगे, उसका कोई मतलब नहीं है। जो लोग ये क्लिप फैला रहे हैं, आप देखिए नेट इंटरनेट खोल के देखिए कितनी बार वो झूठ फैलाने के लिए पकड़े गए, कितनी बार उन्होंने social media का दुरुपयोग किया है। भाजपा ये नहीं छिपा पाएगी कि महिला उत्पीड़न के मामले उनके राज में सबसे ज्यादा है। अगर उन्हें डाइवर्ट नहीं है तो उनकी सत्ता चली जाएगी। ये लोग अंग्रेजों के साथ मिलकर देश की आवाज को कुचलने का प्रयास करते। ये सरकार जो देश की जनता से पैसा लूट रही है उसको रोज बोलना पड़ेगा। और जिस प्रकार से विनीत भाई ने कहा कि महत्वपूर्ण विषय पर हम बात करेंगे, उसके पहले जो social media रिलेटेड इशू है उस पर मैं, जो गंभीर इशू बन चुका है उस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि जिस प्रकार से facebook, जिसके करीब सैंतीस करोड़ यूजर भारत में है, और आज facebook भाजपा का हथियार बन चुका है नफरत फैलाने के लिए। तो मैं मेरी बात की शुरुआत ये बात कह के करूंगा कि बनाकर facebook को हथियार, भाजपा ने किया नफरत का व्यापार। पिछले दो साल से साथियों रिपोर्ट आ रहे हैं कि किस प्रकार से facebook पे जो कंटेंट आ रहा है, वो fake news की बात हो, वो नफरत फैलाने वाली कंटेंट की बात हो, उसको कंट्रोल नहीं किया जा रहा है। करीब हम बात करें दो साल पहले चुनाव के पहले, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के पहले पहली रिपोर्ट इंटरनली आई थी कि चालीस प्रतिशत वृद्धि fake news और हेट स्पीच के अंदर facebook में हुई थी। पर उनकी इंटरनल टीम ने, मैं नाम में नहीं पढ़ना चाहूंगा आज, उनकी इंटरनल टीम ने उसको नजरअंदाज किया और उस रिपोर्ट को नजरअंदाज करके जो चल रहा था उसको चलने दिया। और जो उनका बजट था, जो सत्तासी प्रतिशत बजट जो कंटेंट आइडेंटिफिकेशन का था, वो सिर्फ नौ प्रतिशत, सिर्फ अंग्रेजी जो नौ प्रतिशत कंटेंट है उसके लिए यूज हो रहा था, उसको भी उन्होंने पंद्रह प्रतिशत कम कर दिया। अगस्त दो हज़ार उन्नीस में वो बजट को पंद्रह प्रतिशत कम किया गया। दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में जो हेट स्पीच और fake news की जो कंटेंट वो अस्सी प्रतिशत बढ़ गई। ये बहुत गंभीर इश्यू है साथियों कि जिस प्रकार से facebook ने अपने आप को भाजपा का हथियार बनने दिया गया और उस हथियार की कीमत आज ये रहा है कि देश के हर नागरिक के तक नफरत जारी है, fake news आ रहा है। आजादी के हमारे जो लीडर हो, महात्मा गांधी जी की बात हो, जवाहरलाल नेहरू जी की बात हो, आज भी आप देखिए facebook में किस प्रकार के fake news आ रहे हैं। हम लोग रिपोर्ट कर रहे हैं पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता है, क्योंकि facebook ने कहीं ना कहीं भारत, जहां पे हिंदी प्रदेश, जहां पे जहां पे हिंदी भाषा अच्छी तरह बोली जाती है नॉर्थ इंडिया में, जहां पे जहां उनके सब्सक्राइबर ज्यादा है, वहां पे सिर्फ नौ प्रतिशत बजट को उन्होंने यूज किया। तो क्या होगा, आप हेट स्पीच को कैसे पकड़ेंगे? तो दो साल में जो प्रकार के इंसिडेंट्स रोज आ रहे हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं भाजपा ने facebook को जो हथियार की तरह यूज किया है और facebook को अपने आप को हथियार की तरह यूज देने करने दिया गया है। जो facebook के एम्प्लॉय का कल का रिपोर्ट मैं पढ़ रहा हूं, आज तीन एम्प्लॉय ने कहा कि इंटरनल रिपोर्ट में हमने रेज किया कि ये हेट कंटेंट बढ़ रही है, फिर भी कोई एक्शन नहीं लिया गया।
इतना बड़ा प्लेटफॉर्म, सैंतीस करोड़ यूजर जहां पे है, भारत उसका सबसे बड़ा मार्केट है, और इतनी बड़ी चीज को नजरअंदाज करना मुझे लगता नहीं है कि ये कोई संयोग है, ये भाजपा का प्रयोग है। देश की अर्थतंत्र की बात हो, लोकतंत्र की बात हो, हर चीज पे भाजपा का ये प्रयोग है। तो आज आपके सामने facebook से हम मांग करते हैं कि इसकी एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो। दो साल में जो भी चीजें हुई है, आपके जो इंटरनल रिपोर्ट आए हैं, क्यों आपने उसको इंप्लीमेंट नहीं किया? क्यों आपने जो आपके जो हेट न्यूज है उसको आइडेंटिफिकेशन के बजट को कम किया? जो आपके एम्प्लॉय ने जो विसल ब्लोइंग किया उसको क्यों आपने इग्नोर किया? और आज दो साल के बाद भी मुझे कहते हुए दुख हो रहा है कि facebook की तरफ से ना इसकी ठीक तरीके से जांच की गई, ना जो इसके पीछे जिम्मेदार लोग हैं उनको आइडेंटिफाई किया गया, देश के विश्वास के साथ धोखा किया है। और साथियों, आप जानते हैं कि कमल को खिलने के लिए कीचड़ होना जरूरी है, और ये भाजपा का जो कीचड़ है उसने facebook के माध्यम से फैलाने का काम किया है। देश की जनता आज भाजपा से भी जवाब मांग रही है कि आपकी सत्ता की राजनीति इतनी स्तर तक गिर चुकी है कि आप social media के माध्यम से मीडिया के ऊपर तो आपका प्रहार जारी है, अब social media के जो बड़े प्लेयर हैं उनके माध्यम से भी आप अपनी नफरत फैला रहे हैं। देश की जनता सब समझ चुकी है और आपके माध्यम से देश की जनता को मैं कहना चाहूंगा कि हमारी जो संस्कृति है, भारत की जो संस्कृति है, वो एकता में है। आज जिस प्रकार से इसके ऊपर वार हो रहा है, हेट न्यूज, गलत न्यूज फैला के नफरत फैलाई जा रही है, हमको भी समझना होगा कि इस माध्यमों को हम बिलीव ना करें, उसके ऊपर चेक करें और फिर उसके ऊपर विश्वास करें। facebook हो, व्हाट्सएप हो, आपके माध्यम से यह भी कहना चाहूंगा facebook को, क्योंकि आज व्हाट्सएप की ओनरशिप facebook के पास है, कि आज व्हाट्सएप में भी जो नफरत फैलाई जा रही है उसका रिपोर्टिंग मैकेनिज्म क्या है। आज आप जहर फैला दोगे, फिर आप आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे के बाद एक्शन लोगे, उसका कोई मतलब नहीं है। मुझे लगता है कि facebook को जरूरत है, जिस देश ने उसके ऊपर भरोसा किया है उसके विश्वास के साथ विश्वासघात ना करते हुए स्ट्रांग एक्शन ले और अपने जो उपयोग भाजपा द्वारा हो रहा है उसको रोकने का समय facebook का आ गया है। मुझे लगता है बहुत देर हो जाए उससे पहले। आज हमने एक पत्र भी लिखा है facebook के जो ओनर हैं उनको, और उसकी नकल भी हम आपको दे देंगे कि आपको अब एक्शन लेना पड़ेगा। दो साल हो गए, आप अपने इंटरनल रिपोर्ट को इग्नोर नहीं कर सकते हैं और भारत की एकता के साथ खिलवाड़ नहीं हो सकता है। वो fake news की बात हो, वो हेट स्पीच की बात हो, आपको अब एक्शन लेना पड़ेगा। आज भाजपा की मजबूरी हो चुकी है कि जो रियल इशू देश में चल रहे हैं, वो हम लोग उत्तर प्रदेश की बात करें, जिस प्रकार से एक व्यापारी की हत्या होती है, जिस प्रकार से महिलाओं की हम बात करें, हम लोग महंगाई की बात, एक मुद्दे पे भी भाजपा के पास जवाब नहीं है। मैंने दोनों बयान देखे, जो राशिद अल्वी जी की बात करें, उन्होंने रामायण का एक एग्जाम्पल देके एक राक्षस को बोला कि ये चीजें जो आ रही है वो क्यों करना पड़ रहा है, मजबूरी है भाजपा की कि जब तक वो फैक्ट को तोड़ेंगे मरोड़ेंगे नहीं, उनकी सत्ता की राजनीति नहीं चलेगी। वो कौन से हिंदुत्व की और उसकी बात करें, कहीं पे भी देश के हिंदुत्व में कभी नफरत नहीं रही है। आज राहुल जी ने भी उस बारे में कहा क्या हमारे हिंदुत्व में कभी भी किसी के लिए नफरत है? नहीं है।
आज अपनी दुकान चलाने के लिए, अपनी विफलता छुपाने के लिए भाई भाई को झगड़ाने की जो बात है, देश की जनता समझ चुकी है। यही उनका जो डर्टी ट्रिक डिपार्टमेंट है, जो लोग ये क्लिप फैला रहे हैं, आप देखिए नेट इंटरनेट खोल के देखिए कितनी बार वो झूठ फैलाने के लिए पकड़े गए, कितनी बार उन्होंने social media का दुरुपयोग किया है। हम यही कहना चाह रहे हैं साथियों कि तोड़ मरोड़ को, फैक्ट्स को अपनी तरह से प्रेजेंट करने से भाजपा अपनी विफलता नहीं छिपा पाएगी। भाजपा ये नहीं छिपा पाएगी कि सौ और पेट्रोल और डीजल सौ के पार चले गए। भाजपा ये नहीं छिपा पाएगी कि महिला उत्पीड़न के मामले उनके राज में सबसे ज्यादा है। भाजपा ये नहीं छिपा पाएगी कि देश को सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार की आग में होमने का काम आज भाजपा ने किया है। भाजपा नहीं छिपा पाएगी कि जो हमकी दे, देश की जो प्रॉपर्टी है उसको बुरी तरह से कौड़ियों के दाम बेचा जा रहा है। ये सारी चीजें छिपाने के लिए भाजपा जो प्रयोग कर रही है वो विफल प्रयोग है। मुझे नहीं लगता है कि देश की जनता के बीच में भाजपा के इन मुद्दों की कोई विश्वसनीयता रह गई हो जो सिर्फ नफरत फैलाने का काम करते हैं। हम सब जानते हैं कि भाजपा से ये उम्मीद करना बेकार है, क्योंकि उनकी जो सत्ता की चाबी इसी के ऊपर टिकी हुई है। अगर ये रुक गई तो क्या होगा, आप, आप जानते हैं। देखिए, दो साल से जो दुरुपयोग हो रहा है, आज हमको, हम क्यों, ये करीब हमारी तीसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है और आने वाले दिनों में भी अगर इस पे एक्शन नहीं हुआ तो हम इसके ऊपर उठाते रहेंगे, क्योंकि देश की लोकतंत्र की बात है, ये कांग्रेस या bjp की बात नहीं है। अगर आपको नफरत ही दिखाई जाएगी तो आप क्या सोचोगे? व्हाट्सएप पे आप खोल के देखिए, जो हकीकत नहीं वो लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। तो ये देश को लोकतंत्र बचाने की बात है। मुख्य मुद्दे क्या हैं देश में? अगर मुख्य मुद्दों से ध्यान हटाकर अगर राजनीति करनी है तो कमल है, कीचड़ कीचड़ है तो कमल खिलने वाला है। हमको उसको रोकना होगा एज अ कांग्रेसी, एज अ भारतीय, सबको मिलकर। और मैंने इसीलिए कहा मेरे वक्तव्य में कि हर नागरिक की भी अब, अब जिम्मेदारी हो चुकी है कि जब ये प्लेटफॉर्म अपनी विश्वसनीयता भाजपा के दबाव में खो चुके हैं, तब कौन सी चीज पे कितना भरोसा करना हम सबको सोच के करना पड़ेगा। और social media का आज यूजर, मैं कहना चाहूंगा कि देश के जो यूजर हैं आप उतने मैच्योर हो चुके हैं कि ब्लाइंडली जो झूठ है उसके ऊपर बिलीव नहीं करेंगे। और आप हेट की बात करें, आज भी महात्मा गांधी जी की हम बात करें, नेहरू जी की बात करें, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हो या सरदार पटेल जी, उनके खिलाफ भी झूठ फैल रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो ये जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पे देश में हिंदी बोली जाती है, अगर उसकी कंटेंट चेकिंग की उनका बजट कम करेंगे तो क्या होगा? मैं नहीं मानता हूं कि इतना बड़ा प्लेटफॉर्म ये गलती ऐसे ही कर देगा। कहीं ना कहीं भाजपा का दबाव उन पे काम कर रहा है और हमको उसको रोकना होगा और मिलकर ये काम हमको करना होगा। पर हम जानते हैं भाजपा से उम्मीद करना बेकार है। आज हमने पत्र भी उनको इसीलिए लिखा है कि आखिरी बार हम लोग ये कर रहे हैं, पर जैसे आपने कहा आने वाले दिनों में अगर ये नहीं रुका तो हम लोग बिल्कुल जो भी एक्शन लेना होगा हम बिल्कुल लेंगे, और ये हमारा अधिकार है। आज देश की जनता हो या राज्य की जनता हो, अगर नफरत फैलाने का काम facebook पे हो रहा है, अगर उनके माध्यम का उपयोग हो रहा है, अगर वो नहीं रोक पा रहे तो वो उनकी जिम्मेदारी है, उनको एक्शन लेना पड़ेगा। नहीं लेंगे तो हमको जो करना होगा बिल्कुल करेंगे, भारतीय के नाते और विपक्ष के नाते जरूर करेंगे। जो हम चौदह तारीख से शुरू कर रहे हैं, आज उसके digital campaign, social media campaign की हम शुरुआत कर रहे हैं। आपके सामने उसका कैंपेन सॉन्ग हम प्ले करेंगे और एक मिस कॉल नंबर आज हम रिलीज कर रहे हैं कि जो भी साथी इससे जुड़ना चाहें। हम सब जानते हैं, जैसे मैंने मेरी वक्तव्य की शुरुआत की, ये मुख्य मुद्दे हैं देश के। आपकी जेब के ऊपर कोरोना के बाद में सरकार से क्या फायदा हुआ? कोई फायदा नहीं हुआ है।
आज जो सरकार 20 लाख करोड़ जनता से लूटती है कोरोना के समय में, उस सरकार से आप क्या अपेक्षा रखोगे? उसकी तो मजबूरी है कि डाइवर्ट करो। अगर उन्हें डाइवर्ट नहीं है तो उनकी सत्ता चली जाएगी। हर मुद्दे को, आज एक भी मुद्दे की हम बात करें, भाजपा के पास कोई भी मुद्दे का जवाब नहीं हो, भ्रष्टाचार से लेके mahngai की बात हो, सुरक्षा की बात हो, और इन्हीं मुद्दों को लेके, महंगाई के मुद्दे को लेके congress पार्टी का जो जन जागरण अभियान शुरू हो रहा है, आज हम आपके सामने उसका एक मिस कॉल नंबर है one eight double zero two one two double zero double zero double one. मैं रिपीट कर रहा हूं, one eight double zero two one two double zero double zero double one. इस नंबर पे आप जैसे ही मिस कॉल करेंगे आपको एक लिंक आएगा, प्रवीण जी उसके बारे में आपको बताएंगे, आप उससे जुड़ सकते हैं। आने वाले दिनों में जो भी ये कार्यक्रम होंगे उसमें पार्टी द्वारा आपको जोड़ा जाएगा, आप अपनी आवाज को बुलंद कर सकते हैं social media के माध्यम से उसके साथ जुड़ के। देखिए साथियों, हमने कहा कि विपक्ष के साथ में देश की भी जिम्मेदारी, हम सबको मिलकर यह करना पड़ेगा, क्योंकि जो भी आदमी उनके खिलाफ आवाज ऊंची करता है उस आवाज को कुचलने का प्रयास हो रहा है। पर ना congress पार्टी कभी रुकी थी, ना देश की जनता कभी रुकी थी। हम आजादी के पहले की भी बात करें, इसी प्रकार से ये लोग अंग्रेजों के साथ मिलकर देश की आवाज को कुचलने का प्रयास करते, तब भी हम लड़े थे, आज भी हम लड़ने का वो समय आ चुका है। और इसी प्रकार से जन जागरण अभियान जो देश की जनता का mahngai के खिलाफ आह्वान बन चुका है, मैं आप सबसे विनती करूंगा आपके माध्यम से, प्रेस के साथियों के माध्यम से, कि इसको जनता तक पहुंचाएं और प्रेस के माध्यम से हर जो साथी मुझे लाइव देख रहा है, प्लीज आप जुड़िए। ये आपके आपके परिवार की बात है, ये आपकी जेब की बात है, ये आपकी जो मेहनत की कमाई है उसकी बात है। आप इस सरकार को उसने लूटने नहीं दे सकते हैं। आज ऊंट के मुंह में जीरा, थोड़ा सा उन्होंने एक्साइज ड्यूटी कम कर दिया, चालीस रुपए आपसे आज भी लूट रहे हैं, क्या हम लोग खुश हो जाएंगे? नहीं होंगे। जब तक 2014 तक के मामले, जो 2014 का एक्साइज ड्यूटी का लेवल था, तब तक वो कम नहीं होता। हमको हमारी आवाज को बुलंद करना पड़ेगा। ये सरकार जो देश की जनता से पैसा लूट रही है उसको रोज बोलना पड़ेगा। आज गैस की हम बात करें, महिलाओं के पास पैसे ही नहीं, उज्ज्वला के लोग प्रचार कर रहे हैं, कहां से कर रहे हैं? ना गैस के हमारे सिलेंडर खरीदने की महिलाओं के पास पैसे हैं। महंगाई की बात करें, कई आप वीडियो देखते दर्द होता है कि जिस प्रकार से महिलाएं कहती हैं कि दिवाली पे हम लोग सिर्फ अगरबत्ती खरीद पाए, पूजा के लिए भी हमारे पास पैसे नहीं। ये क्या हो रहा है आज देश में? ये कभी नहीं हुआ है। भूखमरी के मामले में हम कौन से नंबर पे पहुंच चुके हैं, भ्रष्टाचार के मामले में हम कहां पहुंच गए? ये सब चीजों को अगर रोकना है, मैं आप सबके माध्यम से जनता को आह्वान करता हूं, आइए हमारे जन जागरण अभियान से जुड़े। ये congress पार्टी की नहीं, देश की जनता के लिए अभियान है। जितना आप हमको समर्थन देंगे उतनी हम आपकी आवाज बुलंद करेंगे और मिलकर ये अहंकारी सरकार की कान तक, बहरे कान तक हमारी आवाज पहुंचाएंगे कि अब हमको न्याय दीजिए। अगर न्याय नहीं होगा तो जनता अब आपको माफ नहीं करेगी। और इसी के साथ मैं टीम से कहूंगा कि एक वीडियो प्ले करें सॉन्ग, और उसके बाद हम मिस कॉल नंबर आपके सामने लॉन्च करेंगे। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।